Hello guys, welcome to India Affairs. N.V. Ramana, new Chief Justice of India, appointed by the President of India Ram nath kovind. जानेंगे उनकी Biography के बारे में और अपने टेन्योर में N.V. Ramana ने कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स ली हैं। बहुत कुछ जानने को मिलेगा डिस्कस विद मोहित के साथ। तो देखिए, N.V. Ramana का जन्म 27 अगस्त 1957 को आंध्र प्रदेश के एक छोटे से पोनावरम गांव में हुआ था। उनके माता-पिता किसानी करते थे। स्टार्टिंग से ही वो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट थे और जब पूरे भारत में इमरजेंसी लगाई गई थी 1975 को, एज अ स्टूडेंट लीडर बन के उन्होंने सिविल लिबर्टीज़ के लिए लड़े थे। सिविल लिबर्टीज़ का मतलब है in the context of Indian constitution that is freedom of expression, freedom of religion. और इन सब चीज़ों के लिए उन्होंने अपना एक साल की जो पढ़ाई थी उसको भी सेक्रीफाइस कर दिया था। करियर की बात करें तो बैचलर ऑफ लॉ में एडमिशन लेने से पहले उन्होंने 2 साल एज अ जर्नलिस्ट एक रीजनल न्यूज़पेपर में भी काम किया और 1983 में N.V. Ramana ने बैचलर ऑफ लॉ में एडमिशन ली। 27 जून 2000 को N.V. Ramana परमानेंट जज बने आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के। 2 सितंबर 2013 को चीफ जस्टिस बने दिल्ली हाई कोर्ट के। 17 फरवरी 2014 को N.V. Ramana जज बने सुप्रीम कोर्ट के। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन्हें हम डिस्कस करेंगे। जस्टिस N.V. Ramana अपनी chief justice of India की शपथ 24 अप्रैल 2021 को लेंगे। अभी हम सब जानते हैं current chief justice of India S A Bobde हैं और एस ए बोबडे ने ही N.V. Ramana को रेकमेंड किया है as a chief justice of India. 1966 और 1967 तक सुब्बा राव भी chief justice of India रहे थे, जो कि आंध्र प्रदेश से आते थे। जस्टिस N.V. Ramana का टेन्योर 1 साल और 4 महीने का होगा और उनके पास्ट टेन्योर में जो भी जजमेंट्स हैं, इंपॉर्टेंट डिसीजन है, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट जजमेंट है Jammu Kashmir internet ban. Three G four G internet ban किया गया था 370 धारा खत्म होने के बाद भी। उस पर उन्होंने अहम फैसला सुनाया था। उनका कहना था इंटरनेट बैन वायलेशन है टेलीकॉम रूल्स का, freedom of speech and expression का, और ये चीज़ें लोगों का अधिकार है। सेकंड जजमेंट की बात करें तो bringing CJI chief justice of India office under RTI. उनका कहना था कि chief justice of India का ऑफिस अब आरटीआई के दायरे में आएगा, मतलब पब्लिक को कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी रिलेटेड टू केसेस, वो इंफॉर्मेशन पब्लिक को दी जाएगी to create a transparency in the law of India. Third judgement की बात करें, home maker no less than working husband. N.V. Ramana की जजमेंट थी कि महिला जो काम करती हैं घर पे वो उतना ही बराबर है जितना उनके हस्बैंड ऑफिस में काम करते हैं। आई होप आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। Always keep learning. Thank you.